Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो वीडियो उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि लॉर्ड शिवा आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं इस रीडिंग के थ्रू, ये हम देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर, देखते हैं कि लॉर्ड शिवा आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। लॉर्ड शिवा आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। लॉर्ड शिवा आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। यहाँ पर कार्ड्स निकल के बहुत सारे आए हैं, तो लॉर्ड शिवा आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। भगवान भोलेनाथ क्या आपको मैसेज देना चाहते हैं। आज सोमवार का दिन है, भगवान भोलेनाथ आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। तो यहाँ पर आ रहा है सक्सेस, कॉन्ग्रेचुलेशंस। पहला ही कार्ड आपको सक्सेस बता रहा है। अगर आप निराश हो चुके हैं प्रयास कर कर के और आपको लगता है कि आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, तो यहाँ पर भगवान भोलेनाथ आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी दे रहे हैं कि डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। आपने जो प्रयास किए, जो मेहनत की, उसका फल आपको मिलता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। या जिस भी काम के बारे में आप सोच रहे हैं उस काम के बारे में आपको, उस काम में आपको सक्सेस मिलती हुई दिखाई दे रही है। Allow yourself to receive. यहाँ पर भगवान भोलेनाथ बोल रहे हैं कि open your arms to welcome the blessings and answered prayers that God is sending to you. तो यहाँ पर भोलेनाथ बोल रहे हैं कि जो भी आपने प्रेयर्स की हैं, जो भी प्रार्थना की है, उसका आंसर आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको अपने हाथ खोल के रखिए क्योंकि आपको ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में आती हुई दिखाई दे रही हैं। भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। पहला ही कार्ड सक्सेस और अलाउ योरसेल्फ टू रिसीव। तो आप, आप रिसीव करने के लिए तैयार हो जाइए क्योंकि ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली हैं। हर तरह से आपको ब्लेसिंग्स मिलने वाली हैं। अगर आपके रिश्ते ठीक नहीं चल रहे हैं तो वो रिश्ते ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आपको किसी कार्य में सफलता नहीं मिल रही तो वो सफलता आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर जो कार्ड निकल के आ रहा है वो आ रहा है ask for what you want. Clear communication with yourself, with God and with others help you avoid misunderstanding and speed up the process of answered prayers. तो अपने आप से कम्युनिकेट कीजिए, भगवान से कम्युनिकेट कीजिए, क्योंकि हो सकता है आपका कम्युनिकेट करने का तरीका सही नहीं हो जिसके कारण आपको आंसर नहीं मिल रहा है। और ऐसे लोगों से कम्युनिकेट क्लियरली कीजिए जिस जो आपको आपके अंदर जो चल रही मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको हटा सके। तो यहाँ पर आपको आपकी प्रार्थना का आंसर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको क्लियरली कम्युनिकेट करना है। जो भी मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं ना आप, वो हो सकता है मैनिफेस्टेशन करने का तरीका गलत हो, भगवान से मांगने का तरीका हो सकता है आपका गलत हो सकता है, जिसके कारण आपको आंसर नहीं मिल रहा हो। Speeches and speaking, you have important messages to deliver that can help others. तो आपको अपनी स्पीच के द्वारा, अपनी स्पीकिंग के द्वारा हो सकता है कोई bholenath आपको इम्पोर्टेंट मैसेज देना चाहते हो ताकि आप दूसरों की मदद कर सके। तो यहाँ पर जो भी आपका इंट्यूशन आपको बोल रहा है इस वक्त, आपको वो चीज़ करने की ज़रूरत है। अगर आपका मन वो कर रहा है कि आप किसी को कुछ बात बताओ, आपके मन में किसी इंसान से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन आ रही तो आपको उसको बोलना चाहिए, क्योंकि आपके थ्रू भगवान उस इंसान को आंसर करना चाहते हैं, उस इंसान से कम्युनिकेट करना चाहते हैं। एक और हम निकालेंगे कार्ड, तो यहाँ पर आ रहा है एजेंट और manager. You, your work expands its reach as your, as you partner with professional who can help you. तो आप हो सकता है किसी के लिए एजेंट और मैनेजर का काम कर सकते हैं, आप किसी के लिए एजेंट बन सकते हैं, है ना, किसी कार्य के लिए। तो आपको एजेंट बनना चाहिए। हो सकता है आप, अ, जो है किसी इंसान और गॉड के बीच एक चैनल बन रहे हो, ऐसा भी मुझे इंट्यूशन आ रहा है। तो आपको चैनल बनना चाहिए उस इंसान के लिए। Divine guidance, the ideas you are receiving are heaven sent answer to your prayer. तो यहाँ पर आपको जो भी डिवाइन guidance आ रही है, जो भी आपको guidance आ रही है, जिसके भी थ्रू आ रही है, या किसी बुक के थ्रू आ रही है, या किसी वीडियो के थ्रू आ रही है, तो उस guidance को आपको लेना है।
Pay attention to your dreams. आपको अपने ड्रीम्स पर ध्यान देना है कि आपको किस तरह के ड्रीम्स आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो guidance आ रही है वो ये आ रही है कि आपको हो सकता है ड्रीम्स के थ्रू कुछ ना कुछ guidance मिलती हो। हो सकता है आपको आपके सपने याद नहीं रहते, लेकिन कहीं ना कहीं आपके कॉन्शियस, सबकॉन्शियस माइंड में उसका आंसर जो है वो छुपा हुआ है। आप किसी को जो है, आप किसी ना किसी को जो है आप हेल्प कर सकते हैं सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू। तो ये जो आंसर है, आप जब मेडिटेशन करेंगे तब आपको जो है जो भी guidance आ रही है वो आपको पता लग पाएगी। यहाँ पर आ रहा है परफेक्शनिज्म। आपको जो है भगवान bholenath बोल रहे हैं कि polishing your creative project is fine, but don't allow perfectionist fear to result in procrastination. तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आप अपने क्रिएटिव प्रोजेक्ट को पॉलिश कीजिए, आपके अंदर जो स्किल है उसको पॉलिश कीजिए, बट परफेक्शनिस्ट होने के डर से आप उस चीज़ को प्रोक्रेस्टिनेट मत कीजिए, उस चीज़ को टाले नहीं, क्योंकि कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है। Listen only to love, don't allow fear to distract you from your divine mission. जो भी आपका डिवाइन मिशन है उससे हो सकता है आप डर के कारण उस चीज़ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, तो यहाँ पर हो सकता है डर आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहा हो, तो आपको डर को आने नहीं देना चाहिए आपके डिवाइन मिशन में, है ना। आपको फियरलेस बनना चाहिए। नेक्स्ट जो है जर्नलिंग का कार्ड है। Consistently writing about your feelings and activities steers creative ideas and builds your confidence as a writer. तो यहाँ पर आपको जर्नलिंग करने की ज़रूरत है। अगर कोई काम आपका नहीं हो रहा है तो आप एक जर्नल बनाइए, आप 21 टाइम्स, अ, जो है उस चीज़ को डेली आपको लिखना है जो आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी नहीं हो रही। साथ साथ आपको हो सकता है कुछ थॉट्स आते हो, मतलब guidance आती हो, तो वो guidance भी आपको एक जर्नल में लिखनी है, क्योंकि हो सकता है वो guidance किसी ना किसी इंसान के लिए हो। Express your inner truth. Your creative, uh, creative work shines brightest when it reflects your, uh, genuine feelings and thoughts. तो आपको अपने इनर ट्रूथ को जो है एक्सप्रेस करना है, क्योंकि आपका जो भी क्रिएटिव वर्क है वो बहुत ही ब्राइटेस्ट शाइन हो सकता है। तो आपको जो भी आपके अंदर से क्रिएटिविटी निकल के आ रही है उसको आपको अपनी क्रिएटिविटी में रिवील करना है। Recognition, you and your accomplishments are receiving appreciation and honours. जो भी कार्य आप कर रहे हैं उसमें आपको रिकॉग्निशन, नेम फेम मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, उसमें आपको अप्रिसिएशन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी से हो सकता है कोई अवार्ड, कोई ऑनर आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। Creative expressions, God's divinity, divine creativity is express through your action. तो आपको क्रिएटिव एक्सप्रेशन देना है, मतलब जो भी आप क्रिएटिविटी करते हो, जो भी आप बोलते हो, जो भी आप पेंट करते हो, उसमें आपके एक्शंस दिखाई देते हैं, है ना। तो यहाँ पर गॉड जो है वो अपने एक्सप्रेशन आपकी क्रिएटिविटी के थ्रू दिखाना चाहते हैं। नेक्स्ट जो है वो है nurture yourself. Investing time in self care now will now will yield more energy for you later. तो यहाँ पर आपको नर्चर करना है अपने आप को, सेल्फ केयर मतलब अपने आप को नर्चर करना है, अपनी ग्रोथ पर फोकस करना है, सेल्फ केयर करना है, मेडिटेशन करना है, अपनी, अपने आप को पैम्पर करना है, अपने आप को जो है मेकअप मेकओवर करना है थोड़ा सा, है ना। यहाँ पर भगवान भोलेनाथ ये बोलना चाहते हैं। साथ साथ बॉटम ऑफ द डेक का जो कार्ड है वो है प्रॉस्पेरिटी का card. Your actions have resulted in incoming abundance. जो भी आप कर रहे हो, जो भी काम आप कर रहे हो, उससे आपको प्रो-, आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी, एबंडेंस, ग्रोथ आती हुई दिखाई दे रही है। तो ये थे भगवान भोलेनाथ के मैसेज। आप, आई होप ये आपके साथ रिजोनेट हो, रिजोनेट हो तो प्लीज़, अ, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।